Hello everyone, आज किस वीडियो में हम पढ़ेंगे MCS 013, Discrete Mathematics Block 1, Elementary Logic Unit 3, Boolean Algebra and Circuit इसके अंदर हमारे पास तीन चीजे हैं इस यूनिट के अंदर Boolean Algebra, Logic Circuit और Boolean Function तो आज हम Boolean Algebra समझेंगे, Boolean Algebra क्या होते हैं, उसके Laws क्या होते हैं, यह सब कुछ ठीक है तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि Boolean Algebra होता क्या है तो Boolean Algebra is used to analyze and simplify the digital logic circuit जो digital logic circuits होते हैं उसको हम क्या करते हैं, simplify करते हैं Boolean Algebra का use करके इसको हम सिर बाइनरी नमबर में यूज करते हैं, 0 और 1 के format में इसको हम लॉजिकल Algebra या फिर Binary Algebra भी कहते हैं, तो अगर देखो यहाँ पर जो हम Boolean Algebra का Law use करते हैं तो उसमें क्या क्या चीज़े होते हैं, अगर हमारे पास कुछ इस तरह से दिया हुआ है ठीक है, एक्स और फिर यह हमारे क्या होता है, conjunction यह disjunction होता है, ठीक है, यह disjunction का sign है, यह भी disjunction है अगर इस तरह से दे रखा है, तो आप उसको अगर ऐसे लिखोगे, तब भी क्या है, हमारा वो same रहेगा यह हमारा क्या होता है, associative law, जैसे अगर हम match में बढ़ते थे, तो आपको याद होगा match में जब associative law को देखते थे, तो वहाँ पर क्या होता था, 2 प्लस 3 और इसको bracket में लगा लो और यहाँ पर लिख दो 4, equals to किसके हो जाता था, 4 प्लस 2 और प्लस 3 के बराबर हो जाता था, ठीक है, यह जो मतलब अगर हम यह sign देखे, disjunction का, तो वो plus की way में use किया जाता है, plus की जगह पर हम इसका use कर सकते है, ठीक है, और यह वाला जो sign होता है, इसको हम dot की जगह पर, यानि कि multiply की जगह पर use कर सकते हैं, ठीक है, इस तरह से हम use, लिखते हैं इसको, तो जहाँ पर ऐसे लिखा हुआ है, तो जब आप इसको plus करोगे, 2 और 3 क कितना होता है, 5, 5 प्लस 4 कितना हो गया, 9, तो यहाँ पर भी 9 आएगा, और यहाँ पर भी कितना हो गया, 4 और 2 कितना हो गया, 4, 5, 6, 6 और प्लस 3 कितना हो गया, 9, तो यह दोनों क्या answer जो है, वो same है, तो मतलब इसमें भी हम इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है, और यहाँ पर भी हम ऐसे लिख सकते हैं, यहाँ पर जो sign है, वो किसका है, हमारे पास conjunction का है, और यहाँ पर भी sign क्या रहेगा, conjunction का रहेगा, तो धिहा communicative law, communicative law में दो deserts के साथ होगा, मतलब हम उन deserts को आपस में, उसकी जगहें को change कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर x लिखा है, यहाँ y लिखा है, तो हम y और x लिख सकते हैं, और sign हमारा change नहीं होगा, sign को हम वही लगाएंगे, ठीक है, और उसके बाद है distributive law, distributive law में क्या होता ह इसको कैसे कर सकते हो, distributive है, यानि के distribute करना इसको खोल सकते हैं, तो हम ऐसा कर सकते हैं, और बीच में जो sign है, & का वो sign लगाएं, छी को बीच में होता है, ठीक है, आप इसको इसको इस तरह से भी लिख सकते हो, ठीक है इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं मतलब इसका जो answer है वो same आएगा चाहें आप इसको solve करके देख लो ठीक है चाहें आप इसको solve करके देख लो मतलब left hand side को solve करोगे तब ही वही आएगा जो right hand side को solve करने पर हमें मिल रहे है उसके बाद है identity law identity law में क्या है x को अगर आप यहाँ पर क्या है और x और 0 करोगे तो आपके पास हमेशा answer क्या आएगा x यह आएगा इसको हम check भी कर सकते हैं अगर x में कुछ भी value है true है या false है दो ही value आ सकती है और हमारे पास करना है यहाँ पर 0 है ठीक है तो 0 के अंदर क्या आएगा दोनों में 0 0 यानि कि false false आएगा तो आप इसको लिख लो false false ठीक है इसमें हमने लिख लिया false और false उसके बाद में यहाँ पर आएगा हमारे पास हम क्या करें है x और 0 करें x और 0 यानि कि इन दोनों का हम और function परफ़ॉर्म करें तो और में क्या होता है जहाँ पर दोनों ही false आएगे बस वहाँ पर false आएगा और यहाँ पर देखो true आएगा ठीक है यह पर true है और false है तो यह true हो जाएगा तो यहाँ पर क्या है फ़्रस तो ही आप देखोगे यह वाली चीज और यह वाली चीज क्या है सेम है तो इस वज़े से हमने यहां पर क्या लिखा है सिर्फ x लिखा यानि कि x और 0 करोगे यानि कि null जो हमारा होता है null expression उसके साथ में अगर आप और function यानि कि disjunction को perform कर रहे हो तो आपका जो answer है वो x ही मिलेगा उसके बाद है x end यहां पर क्या है यह यह यहां पर क्या है यहां पर क्या है यहां पर क्या होगा अगर इन दोनों के अंदर हम क्या perform कर रहे हैं disjunction यानि sorry conjunction perform करें यानि कि end तो यहां पर जब इन दोनों के बीच में हम end operation करेंगे यानि कि true true क्या रहेगा true रहेगा बागी अगर true false रहेगा तो हमारे पास क्या रहेगा false आता है ठीक है तो यहां पर देखो यह वाली चीज और यह वाली चीज क्या है same है तो इसी वज़े यह हम x बोलते हैं ठीक है तो आपको याद रखना है कि अगर ऐसे होगा तो हम उसकी जगह पर यह भी लिख सकते हैं उसके बाद है complimentary law complimentary law क्या कहता है कि अगर x end मतलब x end x dash कर रहे हैं यानि कि इसका compliment ले रहे हैं फिर उन दोनों के बीच में and perform कर रहे हैं तो हमारे पास क्या आएगा 0 आएगा यानि कि null आएगा ठीक है null expression और अगर हम ऐसे करें x और x complement करें तो हमारे पास identity law आएगा ठीक है इसको हम करके भी देख लेते हैं जैसे हमारे पास लिखा है x x में हमारे पास दो expression आ सकते हैं ठीक है true या false x not में हमारे पास क्या सकता है इसका false हो जाएगा और इसका true हो जाएगा ठीक है अब इन दोनों के बीच में हम and operation perform करेंगे तो and operation करेंगे तो क्या आएगा x and x complement इन दोनों का operation करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा देखो and में क्या कहता है and कहता है यानि कि जो हमारे conjunction वाला rule है वो कहता है कि अगर दोनों false है तो हमारे पास क्या आएगा, false आएगा अगर दोनों true है, तभी true आता है, दरवाइस false आता है तो true false क्या हो जाएगा, false true क्या हो जाएगा, false हो जाएगा तो यह दोनों क्या है, false आगए, तो यह क्या है हमारा null expression, ठीक है यानिकि false है, इसकी जगे पे आप zero लिख सकते हैं, ठीक है उसके बाद में आप क्या है, x, और कर रहे है, x और x का compliment ठीक है, तो यहाँ पर जब करेंगे तो true false क्या होता है, true आएगा false true क्या होगा, true आएगा, तो यह हमारा क्या होगा, identity, ठीक है यह हमारे boolean algebra के कुछ laws है, उसके बाद में यह कुछ laws है जो theorem से represent करें, यहाँ पर theorem 1 कहती है, कि let be equals to क्या है, यह हमारा set of all, जो भी हमारे proposition होते है उसका set हम इससे represent करें, यह हमारा क्या है, अभी हमने पढ़ा यह क्या होता है, disjunction होता है, ठीक है, यह हमारा क्या होता है, से बिलॉंग करें, तो सबसे पहले हमारा क्या है, item potent low जो क्या है कि x और x अगर इस तरह से दिया है तो आप उसकी जगे पे x भी लिख सकते हो क्योंकि जब आप इसको करोगे न तो answer क्या आना है x ही आना है अगर ऐसे दिया है x intersection x तो इसकी जगे पे आप क्या x भी represent कर सकते हो मतलब इसकी जगे पे आप इसको लिखोगे तब भी बात वही है ठीक है इसकी जगे पे अगर आप सिर्फ x लिख रहे हो तब भी बात वही है ठीक है चाहें इसको प्रूब करके भी देख लो जैसे कि अगर x है और यहाँ पर x है तो x में क्या आएगा यह हमारा and operation है sorry, or operation है यानि कि यह क्या है disjunction, तो इन दोनों के बीच में disjunction perform करोगे तो t आएगा और f आएगा ठीक है, तो यह हमारा क्या है answer यही आए ना, जो x में value थी वही इसमें आई है, तो हम इसकी जगे पे x भी लिख सकते हैं और इन दोनों की जगे पे हम x भी लिख सकते हैं, ठीक है उसके बाद है absorption law absorption law क्या कहता है, x disjunction, x and y तो इसकी जगे पे आप इसकी जगे पे सिर्फ और सिफ x भी लिख सकते हो, ठीक है यहाँ पर जो sign है, उसका जो अंदर वाला sign है वो क्या होगा, उल्टा होगा, तो उसकी जगे पे हम simple simple x लिख सकते हैं, ठीक है यानि कि जो बाहर है, उसी value को हम यहाँ पर लिख सकते हैं, उसके बाद है involution law involution law क्या है, कि अगर मान लो x, y, x और यह इस तरह से दिया है, s, x, disjunction, y इन दोनों का compliment, ठीक है इन दोनों का compliment, तो हम क्या करेंगे, इसको x का compliment हो जाएगा बस यहाँ पर जो sign होगा न, उसको हम reverse कर देंगे, sign देखो यहाँ पर क्या था disjunction का, यहाँ पर जो sign है और y का compliment, इस तरह से आप इसको लिख सकते हो, या फिर अगर ऐसे दिया है, x and y, ठीक है, यह end है, x and y, और इस पूरे का whole compliment, तो हम क्या करेंगे, x को compliment कर देंगे, और जो यह sign है, इसको change कर देंगे, ठीक है, इसको change कर देंगे, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, y को compliment हो आपके पास में कोई भी दिया है, कोई function है, जैसे, अगर हमारी duality है, ठीक है, इसको अगर हमें find करना है, तो कैसे find करेंगे, पहला step क्या है, कि अगर आपके पास यह dot दिया है, तो dot अभी मैंने बताया, आपको किसके लिए use करते है, इसके लिए use करते है, जो हमारा conjunction होता ह जाएगा, conjunction, disjunction में change हो जाएगा, ठीक है, अगर हम इसकी duality को check कर रहे हैं, मतलब दोनों साइड हमें करना पड़ेगा, ठीक है, और अगर हमारा second है, कि अगर कोई चीज 0 है, तो वो किसमें change हो जाएगी, 1 में change हो जाएगी और 1 0 में change हो जाएगा, मतलब यहापस में एक द्यान क्या रखना है आपको, do not complement the variable, बस variable का complement नहीं करना, ठीक है, जैसे कि अगर ऐसे दिया है, आपके पास कोई function f दिया है, उसके अंदर a plus b c इस तरह से दिया है, तो अगर आप f d निकाल रहे हो, मतलब function की duality check कर रहे हो, तो यहाँ पर आप कैसे लिख सकते हो, a plus b multiply c, ऐसे दिखा है ना, तो इसको आप कैसे लिख सकते हो, यहाँ d नहीं आएगा, f d, इसकी duality check करेंगे तो क्या जाएगा, बस यह sign change करना है, यह plus वाला sign किसमें चला जा इसकी duality को check करते है, तो duality होता क्या है, यही पर लिख देरियों में, कि if we have a valid boolean equation and if we apply dual on both sides, then its dual equation will also be valid, ठीक है, अगर मानलो आपको कोई equation दे रखे है, उस equation में, जैसे suppose करो, कि आपको कुछ ऐसा दिया है, like a plus b c, ठीक है, ऐसे दिया है, तो उसको आप कैसे लिख सकते हो, तो a, या फिर यह equation मानलो, यह एक equation है, ठीक है, a plus b c, इस तरह से लिखा है, a plus b और a plus c, तो अगर जब हम है आपर, मतलब इनके sign को, duality को दोनों side कर रहे हैं, ठीक है, दोनों side duality perform कर रहे हैं, तो इसके answer पर कोई फरक नहीं पड़ेगा, ठीक है, यानि कि a plus b c है, तो इसकी जगे पर हम क्या कर सकते हैं, इसको change कर देंगे, इस plus के sign को किस में change कर देंगे, यह multiply में, यानि कि यह change हो जाएगा point में, और यहाँ पर change करेंगे, तो क्या आजाएगा, b plus c, ठीक है, अब और यहाँ पर check करोगे, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इन दोनों के बीच में dot operation है, और यहाँ पर plus है, तो इसको क्या कर देंगे, a, b, plus a, c, ठीक है, यह जो plus का था, वो dot में change हो जाएगा, तो जब आप इसको solve करोगे, तो a, b, plus a, c, equals to a, b, plus a, c, इस तरह से हो जाएगा, ठीक है, दोनों जो answers है, वो क्या आएगे, के दोनों के same ही आएगे, ठीक है, तो हम इस तरह से इसको कर सकते हैं, तो फिर दोनों में से a निकाल सकते है, जैसे इसमें से a निकाल सकते है, b, plus c आजाएगा, चाहेए, आप इसको ऐसे कर लो, चाहेए, ऐसे कर लो, बात से, अब इसके बात में एक question है, इसको solve करते हैं, कि यह क्या कह रहा है, तो यहाँ पर क्या करना है, reduce the boolean expression to a simpler form, ठीक है, इसको simpler form में हमें क्या करना है, change करना है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो हमने अभी तक जो laws पड़े हैं, उन्हीं का use करके हम इसको solve करेंगे, तो यह हमें इसको क्या करना है, reduce करना है, इसको reduce करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले हम लिखेंगे, क्या है हमारे पास, here we can write x1 and x2, x1 and x2 का complement, ठीक है, यही दिया है, तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखो क्या कर सकते है, इसके अंदर क्या change कर सकते है, इसको reduce करने के लिए, तो हमें पता है कि हमने associative law को पढ़ा था, जिसके अंदर हमने क्या किया था, कि अगर x1 और x2 ऐसे दिया है, तो मैं इसको इसके साथ में लिख सकते हूँ, x2, sorry, associativity म क्या होता है, यहाँ पर हम लिख सकते हैं क्या, 1 और x2 का complement, ठीक है, इसको अटा दो, इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं, ठीक है, अब इसके बाद में यह हमने किस से किया, associative law की help से, अब इसके बाद में यहाँ पर देखो, x1 और यह हम कैसे reduce कर सकते हैं, x2 और यह हो जाएगा, x का complement और 2, ठीक है, यहाँ पर देखो, यह हमने use किया, जैसे जो अब भी हमने पढ़ा था, absorption low, ठीक है, absorption low में देखो क्या था, absorption low में क्या था, कि अगर आपको कुछ इस तरह से दिया है, तो उसकी जगे पर आप क्या use कर सकते हो, simple x use कर सकते हो, लिख कर, ठीक है, इसी तरह से हमने यहाँ पर भी इसको किया है, ठीक है, यानि कि अगर ऐसा दिया हुआ है, तो उसकी जगे पर हम क्या लिख सकते हैं, ठीक है, यहाँ से हमने इसको कर दिया, और उसकी बाद में यहाँ पर किया, कि अगर यहाँ दिया है, x1 and इन दोनों को एक साथ लिख सकते हैं, ठीक है, यानि कि x2 and x2 का complement, ठीक है, तो इसके बाद में यह हमें पता है कि यह 0 हो जाएगा मतलब कि x2 है और x2 का complement है तो यहाँ पर इन दोनों को जब हम करेंगे तो यह क्या हो जाएगा अमारे पास 0 हो जाएगा ठीक है तो अगर आप किसी भी x1 को null से multiply कर रहे हो null expression से तो आपका answer क्या आएगा null ही आएगा ठीक है यह किसकी help से हुआ complement implementation law की help से ठीक है तो यहाँ से हमें क्या मिल गया यह null मिल गया तो यह हमारा क्या हो गया यह हमारा identity law से हुआ था यह identity law तो हमारा जो answer आया है वो क्या आगया हमारे पास null expression तो I hope कि आपको यह समझ में आया होगा और वीडियो चलगा होगा तो वीडियो को like करें share करें और अगर आपका कोई भी query है या फिर आपका कोई भी suggestion है तो नीची मुझे comment box में लिकर बता सकते हैं तब तक के लिए thank you for watching